जय हिंद साथियों, आज हम लोग पर्यावरण की सीरीज में एक महत्वपूर्ण टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं, जिस टॉपिक का नाम है पारिस्थितिकी का पिरामिड। तो पिरामिड का नाम सुनते ही आपके दिमाग में आ गया होगा मिस्र वाला पिरामिड जो ऐसे बनता है। आपने देखा होगा मिस्र का पिरामिड, जिसमें पहले डेड बॉडी को दफन किया जाता था और उस डेड बॉडी को रखने के लिए, मृत शरीर को रखने के लिए मम्मी का लेप लगाया जाता था। तो जैसे हम पिरामिड शब्द का प्रयोग करते हैं, हमारे दिमाग में तुरंत मिस्र आ जाता है कि कहाँ की बात हो रही है, मिस्र की बात हो रही है। ठीक है, वैसे भी पिरामिडों का देश मिस्र को, इजिप्ट को कहा जाता है। और लेकिन आज हम लोग को पर्यावरण पढ़ना है। पर्यावरण में जानते हैं कि जो पारिस्थितिकी तंत्र की पिरामिड की संकल्पना है सबसे पहले किसने लाया। तो जो पिरामिड की संकल्पना है ये सबसे पहले चार्ल्स एल्टन, कौन? चार्ल्स एल्टन, काफ़ी महत्वपूर्ण है, यहाँ से प्रश्न आपका आता है। एल्टन ने सबसे पहले पारिस्थितिकी की पिरामिड कब लाया था? इन्होंने लाया था 1927 में, 1927 में। इसलिए जो पारिस्थितिकी तंत्र का पिरामिड होता है इसे एल्टोनियन पिरामिड कहते हैं। क्या कहते हैं? एल्टोनियन पिरामिड, पिरामिड के नाम से भी जाना जाता है। इसे क्या कहते हैं? एल्टोनियन का पिरामिड के नाम से भी इसे जाना जाता है। इसलिए इस बात को आप लोग अच्छी तरह से जानते रहिएगा, क्योंकि यहाँ से आपकी परीक्षा में प्रायः प्रश्न आते हैं और आएंगे भी। अब लेकिन हम कहेंगे सर इसमें इस पिरामिड का क्या मतलब होता है? देखिए इस पिरामिड में अगर हम देखें तो जो प्रथम पोषक स्तर होता है, उत्पादक को आधार मानकर अन्य जो पोषक स्तर होते हैं उनको निरूपित किया जाता है। मतलब यहाँ पे इसके पहले हम लोगों ने पोषक स्तर पढ़ लिया था, जिसमें जो पोषक स्तर होता है उसको आधार मानकर, जैसे पोषक स्तर यहाँ पर है, जैसे पोषक स्तर फर्स्ट हमने ये पढ़ा है पहले वीडियो में, पोषक स्तर अगर ये फर्स्ट है तो फर्स्ट क्या होता है? उत्पादक होता है। फर्स्ट क्या होता है? ये उत्पादक होता है। इस उत्पादक को आधार मानकर हम क्या करते हैं, धीरे धीरे आगे बढ़ते हैं, उसी के आधार पर हम इस पिरामिड को बनाते हैं, जिसे हम पारिस्थितिकी का पिरामिड कहते हैं। तो जैसे जैसे हम बनाते जाते हैं तो ये क्या होता है, धीरे धीरे इसका आकार, आधार चौड़ा होता है, फिर शीर्ष इसका नुकीला होता है, तो उसे हम क्या कहते हैं, पिरामिड कहते हैं। तो अध्ययन के दृष्टिकोण से जो पिरामिड होता है वो तीन प्रकार का होता है। अगर हम पारिस्थितिकी तंत्र के पिरामिड की बात करें तो तीन प्रकार का होता है। जैसे अगर हम पारिस्थितिकी तंत्र के पिरामिड की बात करें तो तीन प्रकार का होता है। अगर हम पहला देखें तो संख्या का पिरामिड, क्या होता है? संख्या पिरामिड, संख्या पिरामिड। अगर हम दूसरे की बात करें, दूसरा होता है जैवभार का पिरामिड। क्या होगा? जैव भार का पिरामिड होगा।
क्या होगा? जैवभार का पिरामिड होगा। फिर और आगे हम देखेंगे, तीसरा होगा ऊर्जा का पिरामिड। क्या होगा ये? ऊर्जा का ये पिरामिड होगा। इसका होगा ऊर्जा का पिरामिड। तो हमें तीन प्रकार के पिरामिडों का अध्ययन करना है। तो याद रखिएगा कि जो पारिस्थितिकी तंत्र की जो खाद्य श्रृंखला में प्रथम स्तर से उच्च पोषण स्तर में जातियों की संख्या, जिसे हम संख्या के आधार पर, बायोमास की संख्या, किसकी? जैवमास की संख्या माने जैवभार के आधार पर, ऊर्जा की प्राप्ति की लगातार कमी होती जाती है। उसी आधार पर प्रथम पोषण स्तर में बायोमास संचित संचित ऊर्जा, जातियों की संख्या अधिकतम होती है तथा द्वितीय, तृतीय, चतुर्थ पोषण स्तर में धीरे धीरे बायोमास संचित ऊर्जा एवं जातियों की संख्या की जो उपलब्धता होती है वो धीरे धीरे कम होने लगती है, इसलिए इसका आधार चौड़ा होता है और शीर्ष इसका नुकीला होता है। अगर हम खाद्य श्रृंखला में क्रमिक रूप से उच्च पोषण स्तर में से प्रजातियों की संख्या, सकल बायोमास, ऊर्जा की सुलभता प्राप्त होती है तो इस आकार में पिरामिड जैसा हो जाता है। इसे ही हम पारिस्थितिकी का पिरामिड कहते हैं। उन्हीं पिरामिडों में से एक एक करके हम लोग पढ़ेंगे। पहले नंबर पिरामिड पढ़ेंगे, बायोमास का पिरामिड पढ़ेंगे, फिर एनर्जी पिरामिड पढ़ेंगे। चलिए एक एक तो हेडिंग बनाते चलते हैं और लिखते चलते हैं और फिर इसको पढ़ते भी चलते हैं। यहाँ से कोई मन में आपके प्रश्न हो तो ज़रूर पूछ सकते हैं, क्योंकि मेरा उद्देश्य है कि हमें आपके हर एक कॉन्सेप्ट को क्लियर करना, क्योंकि ये आपको एज ए गेस्ट टीचर के रूप में मैं आपको निःशुल्क पढ़ा रहा हूँ ताकि आप लोग राष्ट्रहित में देशहित में शिक्षा दें। तो जितने लोग जुड़े हैं उन्हीं लोग तक ये वीडियो पहुँच पाएगा, बाकी लोग तो शायद ना पहुँच पाए। ठीक है, तो हम आगे चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ, मतलब अगले टॉपिक की तरफ, जहाँ पे इसकी थियरी भी हम लिखना है। चलिए हेडिंग बनाते हैं। सबसे पहले यहाँ पे पहली हेडिंग हमारी जो होगी ए, क्या होगी? जो हमारी पहली हेडिंग होगी वो होगी आ, किसका पिरामिड है, वो होगी, पहले हम लोगों ने देखा था संख्या का पिरामिड। एक एक टॉपिक लिखते चलेंगे, पढ़ते चलेंगे। कौन सा होगा? संख्या पिरामिड, संख्या पिरामिड। हम संख्या पिरामिड की बात करते हैं तो यह आएगा आपका नंबर पिरामिड, नंबर पिरामिड। क्या आएगा? संख्या पिरामिड या नंबर पिरामिड। आइए जानते हैं ये क्या होता है, इसे हमें क्यों और कैसे पढ़ना है। ध्यान से देखिएगा, जो संख्या का पिरामिड होता है, इस पिरामिड में उत्पादकों तथा क्रमिक रूप से बढ़ते पोषक स्तर के जीवों की संख्या के मध्य संबंध दर्शाया जाता है। संख्या का जो पिरामिड होता है सीधा तथा उल्टा दोनों प्रकार का होता है। माने यह जो पिरामिड होता है संख्या का, वो सीधा भी होता है। क्या होता है? सीधा। ये पिरामिड दो प्रकार का होता है। ये पिरामिड कितने प्रकार का होता है? ये दो प्रकार का होता है। एक होता है सीधा दूसरा होता है उल्टा। सीधा का मतलब क्या होगा, देखिए ये देखिए, इस पिरामिड को हम लोग कहेंगे ये सीधा पिरामिड है, और इस पिरामिड को हम लोग कहेंगे कि ये पिरामिड उल्टा है। ये पिरामिड कैसा है, यह पिरामिड उल्टा है। ठीक है, समझ में आ गया सीधा उल्टा का पिरामिड क्या है, देख रहे हैं, यही है उल्टा सीधा पिरामिड का कॉन्सेप्ट। अगर हम देखें जो घास का मैदान होता है, फसल परितंत्र, चाहे फसल परितंत्र की बात करें, चाहे हम, ठीक है, चाहे हम फसल परितंत्र की बात करते हैं, घास के मैदान की बात करते हैं, यहाँ पर हमेशा जो पिरामिड होता है वो सीधा बनता है। जैसे अगर यहाँ पे ही पूछ दिया जाए कि निम्नलिखित में से किसका किसका पिरामिड सीधा है, तो ये हो गया आपका पहला, जैसे यहाँ पे आपको दिख भी रहा होगा घास का मैदान, घास का मैदान। जब हम घास के मैदान की बात करते हैं, चाहे हम फसल तंत्र की बात करें, किसकी, फसल तंत्र की बात करें, इसमें अगर हम ऊपर की तरफ बढ़ते हैं, जैसे अगर हम इस पिरामिड की तरफ हम आगे की तरफ बढ़ते हैं, हाँ, ट्रॉपिक लेवल की तरफ बढ़ते हैं, तो यहाँ पे ट्रॉपिक लेवल जैसे टी वन हो गया, टी टू हो गया, टी थ्री होगा, टी फोर होगा, तो धीरे धीरे क्या हो रहा है, हम ऊपर की तरफ जा रहा है। तो यहाँ पर हम लोगों ने देखा, अगर आपकी परीक्षा में पूछ दिया जाए कि जो घास का पिरामिड होता है वो संख्या के आधार पर क्या होता है, कैसा होता है, तो यहाँ पर हमने देखा एकदम आसानी से हम लोग को समझ में आ गया। देखिए कैसे कैसे सीधा होता है, कैसे उल्टा होता है, इस विषय में हम आपको ज़रूर बताएंगे। देखिए सीधा पिरामिड क्या होता है, हाँ सीधा पिरामिड को हम लोग प्रायः जो सीधा पिरामिड होता है इसे हम लोग अपवर्ड कहते हैं। ठीक है, फिर हम अगर हम उल्टा पिरामिड की बात करें, इन्वर्टेड होता है। तो जो सीधा पिरामिड होता है इसमें आहार श्रृंखला में प्राथमिक पोषण से उच्च पोषण स्तर की ओर बढ़ने पर जीवों की संख्या घटती जाती है। जैसे जब हम इसके ऊपर की तरफ बढ़ रहे हैं, इसमें देखिए जीवों की संख्या क्या हो रही है, लगातार कम होती जा रही है। ठीक है, इसमें क्या हो रही है कि आहार श्रृंखला जो है प्राथमिक पोषण से जब उच्च पोषण की तरफ चल रहे हैं तो जीवों की संख्या क्या है, घट रही है। आहार श्रृंखला के आधार पर सबसे नीचे वाले प्राणी अधिक होते हैं। यहाँ पे सबसे ज़्यादा क्या होंगे, ये नीचे वाले सबसे ज़्यादा आहार नीचे सबसे ज़्यादा होंगे, एक तरह से कह सकते हैं शाकाहारी सबसे ज़्यादा यहाँ पे होंगे, एक तरह से हम कह सकते हैं। ठीक है, और ऊपर स्तर पर इनकी संख्या धीरे धीरे क्या होती है, कम होती चली जाती है। प्रकार घास का मैदान, ठीक है, घास का मैदान, फसल तंत्र, इन सभी में पिरामिड जो बनता है वो सीधा बनता है। एक नंबर आपका तैयार हो जाएगा। दूसरा हम उल्टा पिरामिड की तरफ बढ़ते हैं। जब हम उल्टे पिरामिड की बात करते हैं तो हमें यहाँ पे स्पष्ट होता है कि जो उल्टा पिरामिड है ये, ये ऊपर चला, टी फोर हो गया, टी थ्री हो गया, टी टू हो गया, टी वन हो गया। ये ट्रॉपिक ट्रॉफिक लेवल है, पोषण स्तर की बात हो रही है, ठीक, जिसे हम टी से यहाँ पे दिखा रहे हैं। यहाँ पर देखेंगे तो सबसे पहले यहाँ पे अगर सबसे नीचे देखेंगे तो उत्पादक होगा। क्या होगा? उत्पादक होगा। यहाँ अगर उत्पादक की बात करें तो यहाँ पे क्या है, जैसे यहाँ पे वृक्ष लेते हैं, क्या लेते हैं? वृक्ष या पेड़ लेते हैं। क्या लेंगे? पेड़ लेंगे। पेड़ तो एक है, जहाँ पे हमने क्या लिया, पेड़ तो एक है, ठीक है। एक पेड़ क्या हो गया? उत्पादक हो गया। क्या हो गया आपका? उत्पादक। उत्पादक हो गया। उत्पादक के पेड़ हो गया, इसके ऊपर ढेर, इससे ज़्यादा पेड़ एक है, उसके बाद शाकाहारी है, उससे भी ज़्यादा इन शाकाहारी को खाने वाले परजीवी हैं, परजीवी हैं। इन परजीवियों के ऊपर भी उच्च परजीवी हैं, उच्च परजीवी। इस प्रकार जो पेड़ का पिरामिड होता है, पेड़ के पारिस्थितिकी तंत्र का पिरामिड बिल्कुल उल्टा होता है। इस वृक्ष के, इस पेड़ के जो परितंत्र में पिरामिड उल्टा दिखाई देता है, क्योंकि वृक्ष एक उत्पादक इकाई होता है, इस पर निर्भर पक्षियों की संख्या बढ़ जाती है, इस पर जो निर्भरता की संख्या है वो लगातार बढ़ती जाती है। तो जितने लोग इस वीडियो को लाइव देख रहे हैं, समझ रहे हैं, इसकी स्क्रीनशॉट क्लिक कर पहला काम, क्योंकि यह आपके लिए सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण होने जा रही है। आप लोग जरा कमेंट करके बताइए कि आपको सबको समझ में आ गया, क्योंकि मेरा उद्देश्य है आपको समझाना, मेरा उद्देश्य है आपको सफलता के नज़दीक ले जाना। तो हमने देखा कि जो संख्या का पिरामिड होता है दो प्रकार का, सीधा और उल्टा बनता है। घास का परसल तंत्र का जो पिरामिड होता है सीधा बनता है, लेकिन वृक्ष अकेला होता है, इस पर इस पर शाकाहारी, परजीवी, उच्च परजीवी जैसे जैसे बढ़ते जाते हैं इनकी संख्या भी क्या होती है, बढ़ती जाती है। इसलिए वृक्ष का जो जैवमंडलीय पिरामिड उल्टा बनेगा, क्योंकि परितंत्र में जो प्राथमिक उत्पादक की संख्या मात्र एक उत्पादक इसमें क्या है, वृक्ष है, और उसके बाद जो जाएगा तो तो बढ़ता चला जाएगा। तो किसी को दिक्कत हो, कोई समस्या हो तो कमेंट जरूर करेगा सभी साथियों को। हाँ, आपके कमेंट हम नहीं पढ़ते हैं, हाँ हाँ, क्योंकि आपको बस केवल टॉपिक से टॉपिक पढ़ना है और सिलेक्शन लेना है। पर्यावरण से एक भी प्रश्न आपका गलत न होने पाए, इस बात का हमें विशेष ख्याल रखना है, खासकर पिरामिड से है तो एकदम गलत ना होने पाए, ठीक है। स्क्रीनशॉट क्लिक कर लीजिएगा। अब हम लोग और आगे बढ़ेंगे, ठीक है, एक एक करके पढ़ते रहेंगे, आगे चलते रहेंगे, क्योंकि रेस के घोड़े रेस में अच्छे लगते हैं, खेत में नहीं। अब हम लोग पढ़ेंगे जैवभार का पिरामिड। अब हम लोग क्या करेंगे, जैवभार का पिरामिड। जैवभार को हम बायोमास का भी पिरामिड कहते हैं। आइए देखते हैं, स्क्रीनशॉट क्लिक कर लिया आपने। चलिए अब हम लोग यहाँ पे पढ़ने जा रहे हैं दूसरा, हम लोग पढ़ेंगे बी। ए हम लोगों ने पढ़ा क्या, संख्या का पिरामिड। अब बी पढ़ेंगे जैवभार का पिरामिड। क्या पढ़ेंगे, जैवभार, जैवभार पिरामिड, जैवभार पिरामिड। इसको कहा जाता है बायोमास, बायोमास पिरामिड। इसे क्या कहते हैं? बायोमास का पिरामिड कहते हैं। आइए इसके बारे में भी थोड़ी बहुत जानकारी हम लोग इकट्ठा करते हैं और पढ़ने का प्रयास करते हैं। देखिए, जब हम जैवभार का पिरामिड की बात करते हैं तो जो पारिस्थितिकी तंत्र में जितने भी पोषक स्तर पर जितने भी भंडारी समस्त जीवों के सकल शुष्क भार के जो चित्रात्मक प्रस्तुतिकरण होता है उसको हम जीवभार का पिरामिड कहते हैं। आइए इसको आसान भाषा में समझने का प्रयास करते हैं। माने जो पारिस्थितिकी तंत्र में खाद्य श्रृंखला तथा खाद्य जाल के सभी पोषक स्तर पर संचित समस्त जीव, जितने भी समस्त जो है जीव होते हैं, उनके सकल भार के प्रदर्शन तथा अध्ययन के लिए बायोमास का पिरामिड पढ़ते हैं। किसका? बायोमास का पिरामिड पढ़ा जाता है। ठीक है, कौन सा पिरामिड? बायोमास का पिरामिड हम लोग पढ़ते हैं। इसमें देखेंगे स्थलीय परितंत्र के उत्पादक का जीवभार भोजन श्रृंखला प्रत्येक स्तर के उपभोक्ता से अधिक होता है। माने जब हम यहाँ के उत्पादक की बात करेंगे, जब हम यहाँ पे क्या बात करेंगे? उत्पादक की बात करेंगे। इसके बाद जो ऊपर के तीनों हैं ये उपभोक्ता हैं, ये होंगे उपभोक्ता। कहाँ से कहाँ तक? यहाँ से लेकर यहाँ तक। ये क्या हो गए हमारे? ये हमारे उपभोक्ता हो गए। ठीक है, ये तीनों क्या हो गए हमारे? उपभोक्ता हो गए। तो हमने यहाँ देखा कि जो स्थलीय परितंत्र में उत्पादक का जीवभार भोजन श्रृंखला प्रत्येक स्तर के उपभोक्ता सबसे ज़्यादा होता है। अगर हम स्थल के बायोमास पिरामिड में एक बड़ा आधार प्राथमिक उत्पादक से बनता है तथा सिर पर ही लघु पोषक स्तर होता है। आपने यहाँ पे ध्यान से देखा, यहाँ पर आप लोगों ने एक बात को थोड़ा समझने का प्रयास करिएगा कि यहाँ पर हम लोग जहाँ पे नीचे हैं, जहाँ पे उत्पादक की बात करें तो जैवभार का पिरामिड सदैव प्राथमिक उत्पादक का भार दर्शाया जाता है तथा आधार के ऊपर के भागों में विभिन्न श्रेणी के उपभोक्ताओं का भार दर्शाया जाता है। सबसे ज़्यादा पृथ्वी पर क्या है? सबसे ज़्यादा पृथ्वी पर पादप हैं। सबसे ज़्यादा क्या है पृथ्वी पर? अगर यहाँ पे हम लोग पृथ्वी की बात करें, सबसे ज़्यादा पृथ्वी पर क्या है? तो आप कहते हैं सर सबसे ज़्यादा पादप है। ठीक है, पादप से पे आश्रित कौन है? तब है शाकाहारी। ये इनसे लेकिन कम है। शाकाहारी से भी कम कौन है? मांसाहारी। उनसे भी कम कौन है? मांसाहारी। मांसाहारी से भी कौन है? उच्च मांसाहारी। इनसे भी कौन कम है? उच्च मांसाहारी। इनसे भी कम कौन है? उच्च मांसाहारी। यहाँ तक समझ में आया आपको? तो ये हम लोगों ने देखा कि जो पिरामिड होता है किसका? जी हाँ, जहाँ पे हम लोगों ने जो स्थलीय परितंत्र में जो पिरामिड होता है ये हमेशा सीधा बनता है। ठीक है, क्या बनता है? एकदम सीधा बनता है। समझ में आया आप लोग को? हाँ, ये स्थलीय पिरामिड है। कैसा है? ये स्थल का पिरामिड है। ठीक है, स्थलीय परितंत्र है ये। ये है आपका स्थलीय परितंत्र का पिरामिड है ये, ठीक है। तो मैं उम्मीद करता हूँ यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा। लेकिन इसी में आप देखेंगे कि जैवभार पिरामिड सीधा और उल्टा दोनों प्रकार का होता है। यहाँ पर भी जैसे हम लोगों ने देखा वन एवं घास के पारिस्थितिकी तंत्र के पिरामिड सीधे बनते हैं क्योंकि यहाँ उत्पादकों का भार विभिन्न श्रेणी के उपभोक्ताओं के भार से अधिक होता है, ठीक है। लेकिन यहाँ पर एक बात ध्यान से देखिएगा, यहाँ पर भी दोनों बनते हैं, सीधे और उल्टे दोनों प्रकार के हो सकते हैं, लेकिन सीधे और उल्टे दोनों होते हैं। यहाँ भी कैसा होता है, सीधा और उल्टा दोनों होता है। ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे भी, यहाँ पर भी बनता है सीधा और उल्टा दोनों बनता है। आइए अब इन दोनों के बारे में देखा जाए, सीधा भी बनता है और उल्टा भी बनता है। अगर हम सीधे की बात करें, भैया सीधा कौन कौन सा बनता है, तो यहाँ पर जैवभार के पिरामिड में वन व घास, वन और जो घास होता है ये सीधे बनते हैं। यहाँ उत्पादकों का भार विभिन्न श्रेणी के उपभोक्ताओं के भार से अधिक होता है। जैसे वन की बात करें, जैसे यहाँ पे वन है तो उत्पादक हो गया, उसके बाद शाकाहारी, मांसाहारी, घास है, ये दोनों यहाँ पे क्या होते हैं, यहाँ पर इसका पिरामिड क्या बनेगा, एकदम सीधा बनेगा, ठीक है। घास का स्थल जो होगा यहाँ पर भी बनेगा। लेकिन जब हम जलीय परितंत्र की बात करते हैं तो इसके में क्या होता है कि जो प्राथमिक उत्पादक संख्या अधिक लेकिन जैवभार कम होता है, मतलब इसका जो पिरामिड होगा ये ऐसे बनेगा, ये ऐसे बनेगा। जैसे हो गया T one, T two, T three, T four. तो ये ये हो गया वन और घास का पिरामिड, किसमें, जैवभार में। लेकिन जैसे ही हम यहाँ बढ़ते हैं तो हमारा देखते हैं, हमने देखा कि यहाँ पिरामिड हमारा तुरंत उल्टा बन गया। यहाँ हो गया आपका T one, T two, T three, T four. तो यहाँ पे हम लोगों ने देखा कि जो जलीय परितंत्र होता है, जो हमारा जलीय परितंत्र होता है उसमें जो पादप होते हैं, प्लवक एवं डायटम होते हैं, ये जीवभार शाकाहारी मछलियों से कम होता है। जलीय परितंत्र में जैवभार का पिरामिड सदैव उल्टा बनता है, ठीक है। अगर तालाब का पूछा जाए, जैसे यहाँ पे तालाब, तालाब या जल परितंत्र, जल, ठीक है, किसका, जल परितंत्र की बात करें, जल पारिस्थितिकी तंत्र की बात करें तो यहाँ पे हो जाएगा जलीय परितंत्र। इनका भी पिरामिड कैसे बनता है, उल्टा बनता है। कैसे, आइए जानते हैं। देखिए यहाँ पर जैसे उत्पादक की बात करें, उत्पादक यहाँ पर जो होते हैं, जैसे यहाँ पे जो उत्पादक होंगे वो क्या होंगे, कम ना होंगे। यहाँ पे उत्पादक क्या है, अगर हम यहाँ पे देखें तो यहाँ पे क्या होगा, उत्पादक होगा।
यहाँ पे उत्पादक होगा। उत्पादक सबसे ज़्यादा कम है। उस उत्पादक के बाद देख रहे हैं उत्पादक क्या है, कम है, मछलियाँ भी छोटी हैं क्योंकि इनका भार कम होता है उत्पादक का ना। अगर मुझसे बड़ी बात करें तो शाकाहारी मछली होगी, उसके ऊपर देखेंगे तो मांसाहारी होगी, उससे ऊपर देखेंगे तो उच्च मांसाहारी होगी। तो यहाँ पर हम देखा कि जो उच्च मांसाहारी मछली वो बड़ी बड़ी होती हैं। कैसी होती हैं? बड़ी बड़ी मछली होती हैं। उनका भार क्या होता है? बहुत ज़्यादा होता है, कई कुंटलों में होती हैं, अकेले अकेले, और सबको खाए पिए जाती है। इस प्रकार हम लोगों ने देखा कि जो जैवभार का पिरामिड होता है पारिस्थितिकी तंत्र में, उसमें भी घास का और वन का सीधा बनता है। तालाब का और जलीय परितंत्र का जो पिरामिड होता है वो हमेशा उल्टा बनता है। यहाँ पे किसी कोई दिक्कत हो, कोई समस्या हो तो बताइए। देखिए इसका जो मात्रक होता है ये द्रव्यमान या क्षेत्रफल में होता है। इसका जो मात्रक होता है लिख लीजिएगा, इसका जो मात्रक होता है वो किसमें होता है? वो द्रव्यमान में होता है, मास या एरिया में होता है। कैसे होता है? द्रव्यमान में होगा। कैसे होगा? द्रव्यमान में होगा, या वो किसमें होगा? क्षेत्रफल में होगा। भाई कितने क्षेत्रफल में फैला है, ठीक है। जबकि व्यक्तिगत जो होता है, इंडिविजुअल एरिया होता है, वो जैव संख्या के पिरामिड होता है, ठीक है। तो मैं उम्मीद करता हूँ यहाँ तक आप लोग को समझ में आ गया होगा। अगर आपको समझ में आ गया होगा तो तुरंत आप लोग इसकी स्क्रीनशॉट कर लीजिएगा, क्योंकि निःशुल्क क्लास आपको E-Learning With Durgesh पर प्रतिदिन मिलती रहेगी, आगे भी मिलती रहेगी। और आप लोग जुड़े हैं, अभी और पिरामिड अभी आगे भी पढ़ना है, अभी ख़त्म थोड़ी ना हो गया। अभी पारिस्थितिकी के पिरामिड में जो भार का पिरामिड है, अब हम लोग तीसरा पिरामिड पढ़ने जा रहे हैं। कौन सा पिरामिड? तीसरे प्रकार का पिरामिड पढ़ेंगे। तीसरा क्या था? ऊर्जा का पिरामिड। यहाँ तक कोई डाउट, कोई समस्या, कोई प्रश्न हो तो पूछ लीजिएगा, बाद में जब प्रैक्टिस सेट कराएंगे तो वहाँ पे हम आपको पूरा स्पष्ट कर देंगे, ठीक है। चलिए हम आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ, और मतलब अगले टॉपिक की तरफ। स्क्रीनशॉट क्लिक कर लें। कर लिया? नहीं किया? कर लीजिए मालिक। चलिए अब हम लोग अगला जो पढ़ने जा रहे हैं वो ऊर्जा का पिरामिड पढ़ेंगे। कौन सा पिरामिड? ऊर्जा का पिरामिड। सी, ऊर्जा, ऊर्जा का पिरामिड, ठीक। इसमें क्या होगा? एनर्जी पिरामिड, एनर्जी पिरामिड। आइए एनर्जी पिरामिड के बारे में जानते हैं। देखिए, अगर एनर्जी पिरामिड की बात करते हैं तो ऊर्जा से जो पारिस्थितिकी तंत्र संचालित होती है तो समस्त जीव जंतु भोज्य पदार्थों के माध्यम से ही ऊर्जा लेते हैं और अपने जीवन चक्र को पूर्ण करते हैं। और यह ऊर्जा एक इकाई भाग में निश्चित समय में देखी जाती है। और ऊर्जा पिरामिड जो होता है वो सदैव सीधा बनता है। ऊर्जा का जो पिरामिड होता है ये हमेशा सीधा बनता है। ठीक है, जीवधारियों द्वारा प्रयोग में लाई गई ऊर्जा का जो संपूर्ण परिणाम होता है के चित्रात्मक जो प्रस्तुतिकरण होता है उसे हम ऊर्जा का पिरामिड कहते हैं। देखिए, अगर ऊर्जा की पिरामिड की हम बात करेंगे तो ऊर्जा का जो पिरामिड होता है ये हमेशा सीधा बनता है। कैसा बनता है? ये हमेशा सीधा बनता है। ठीक है, कैसा बनता है? ये हमेशा सीधा ही बनता है। अब जब सीधा बनता है तो क्या होगा? देखिए, यह एक इकाई भाग में एक निश्चित समय में देखी जाती है, इसलिए ऊर्जा का पिरामिड हमेशा सीधा बनता है। हमने लिंडमान को पढ़ा था, हमने इसके पहले लिंडमान को पढ़ा था। कहीं कहीं आप इन्हीं का नाम लिंडमैन मिलता है, तो इसलिए घबराइएगा मत सर इनका नाम तो हमने लिंडमैन देखा था। ये कुछ जगह ऐसा मिल जाता है, लिंडमैन मिल जाता है, तो अलग अलग मिल जाता है, लेकिन ये ये लिंडमान का नियम कहलाता है। इन्होंने कब दिया था? यह नियम इन्होंने 1942 में दिया था। कब? 1942 में दिया था। क्या था कि 10% ऊर्जा का नियम। क्या था? 10%, ध्यान दीजिएगा, 10% ऊर्जा का नियम। 10% ऊर्जा का नियम क्या था, इसके बारे में हम लोग थोड़ा बहुत जानते हैं। जैसे हमने ये बताया कि जब एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में ऊर्जा जाती है तो 10% जाती है, 90% ऊर्जा ह्रास होती है। माने ऊर्जा ट्रांसफ़र कितनी होती है? 10% या 1/10, ये ऊर्जा ट्रांसफ़र होती है। अगर ह्रास पूछ देता तब, जैसे आजकल की परीक्षा थोड़े से आ, बड़े परीक्षा होते हैं, अगर ह्रास पूछ देगा तो ये हो जाएगा 90% ऊर्जा ह्रास होती है, या 9/10 ये ऊर्जा क्या होती है? ह्रास होती है। जबकि ट्रांसफ़र ऊर्जा कितनी होती है? 10% या 10% ही होती है। तो प्रत्येक पोषण स्थल तल से जंतु केवल 10% ऊर्जा ही अगले पोषण तल को देता है, बाकी 90% ऊर्जा क्या होती है? ह्रास हो जाती है। यह बात आप लोग जानते रहिए, परीक्षा में अलग अलग तरह से प्रश्न आते हैं। ठीक, मैं उम्मीद करता हूँ यहाँ से गलती नहीं होगी। पोषण श्रृंखला में कोई भी जीव उत्पादक स्तर के जितना करीब होगा उसे उतनी अधिक ऊर्जा मिलेगी। जैसे यहाँ पे हम उत्पादक की बात करते हैं, यहाँ पे क्या करते हैं, उत्पादक उपभोक्ता में है तो ये हो जाता है प्राथमिक उपभोक्ता, प्राथमिक उपभोक्ता, द्वितीयक उपभोक्ता और ये हो गया तृतीयक, तृतीयक उपभोक्ता। आइए इसके बारे में हम लोग देखते हैं। जैसे यहाँ पे अगर एक हज़ार, एक हज़ार किलो कैलोरी ऊर्जा मिलती है घास से, उस घास को कोई गधा या गधई खा जाती है मान लीजिए, तो उसे इसका टेन परसेंट मिलेगा। टेन परसेंट कितना हो जाएगा, यहाँ पे मिलेगा सौ कैलोरी। हमने देखा कि कोई भी पोषण स्तर के उत्पादक के जितना करीब होगा उससे उतनी अधिक ऊर्जा मिलेगी। इसके बाद हम जाएंगे तो दस कैलोरी, फिर इसके बाद एक कैलोरी, माने जो जो हम ऊपर की तरफ बढ़ते हैं तो, तो जो ऊर्जा का परसेंटेज होता है लिंडमान का टेन परसेंट का नियम, वो वन बाई टेन होता जाता है। और हम हर स्तर पर जाते हैं तो दस परसेंट ऊर्जा ट्रांसफर होती है, नब्बे परसेंट ऊर्जा ह्रास हो जाती है। तो यहाँ पर हम लोगों ने ये देखा या हम लोगों ने समझा कि लिंडमान का जो नियम था वो कितना ही आता है। जैसे आपने देखा होगा अगर गाय को अगर मान लें तो गाय अगर भोजन कर लेती है या ढेर सारा खा लेती है तो उसके उसे जुगाली करना पड़ता है। पता है क्यों? ताकि उस भोजन को पचा सके, इसलिए उनकी आंत की लंबाई ज़्यादा होती है। लेकिन मांसाहारी है, शेर वहीं खा के जाता है, सो जाता है मान में अपने, उसका भोजन पक जाता है। इससे स्पष्ट होता है कि कहीं ना कहीं जो प्राथमिक उपभोक्ता होते हैं, जिसे हम शाकाहारी कहते हैं, उनमें ऊर्जा एनर्जी ज़्यादा होती है। ठीक है, मैं उम्मीद करता हूँ यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा। यहाँ से कोई डाउट हो या कोई समस्या हो तो चुप पूछिएगा। अब इसको कैसे मापते हैं? देखिए, जो ऊर्जा का पिरामिड हो तो हमेशा सीधा बनता है, क्योंकि उत्पादक द्वारा सर्वाधिक ऊर्जा उपयोग किया जाता है और फिर धीरे धीरे आगे की तरफ बढ़ाया जाता है। फिर ऊर्जा नब्बे परसेंट ह्रास होती है। जैसे मैं आपसे बात कर रहा हूँ, बैठा हूँ, सोया हूँ, कुछ भी कर रहा हूँ, तो ऊर्जा क्या होती है? ह्रास होती है। लेकिन पूरी पृथ्वी पर ऊर्जा का जो सबसे बड़ा स्रोत है वो सूर्य है। वो क्या है? वो हमारा सूर्य है। पूरे पृथ्वी पर ऊर्जा को जो सबसे बड़ा स्रोत है वो कौन सा है? वो सूर्य या आपका सन है। यह बात आप लोग को याद रखना होगा, यह बात आपको जानते रहना होगा, ये आपकी परीक्षा में पूछ चुका है। तो भैया पर्यावरण पढ़ रहे हैं तो पर्यावरण को अच्छी तरह से पढ़ना, समझना है, जानना है और संरक्षण के भी करीब पहुंचना है। इसे कैसे नापते हैं? देखिए इसको जैसे ये किलो कैलोरी हो गया ना, तो इसको कैसे कैसे नापेंगे? देखिए अलग अलग इसका मात्रा क्या क्या है, यूनिट या एक इकाई कहते हैं, ठीक है, मात्रक है। देखिए ये हो जाएगा किलो जूल में, किसमें हो जाएगा ये किलो, किलो जूल में है, किलो जूल में है, हेक्टर में है, ठीक, इसमें है, ये वर्ष में है कि भैया एक वर्ष में कितना ऊर्जा ट्रांसफ़र हुआ, या इसको हम बात कर सकते हैं हेक्टेयर में है, किसमें, हेक्टेयर में है। तो यहाँ पर ये जो पिरामिड की बात है, लेकिन हमेशा याद रखिएगा ऊर्जा का पिरामिड हमेशा सीधा बनता है। और लिंडमान ने नियम अपना जो 1942 में दिया था इसी पे दिया था, दस परसेंट ऊर्जा का इसी तरह से। और पारिस्थितिकी तंत्र में ऊर्जा का जो स्थानांतरण होता है, ऊर्जा का प्रवाह एक दिशी होता है, याद रखिएगा। इसमें ऊर्जा का जो प्रवाह होता है, ये बात थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है आपके लिए।
जो ऊर्जा का प्रवाह होता है वो हमेशा एक दिशी होता है। कैसा होता है? एक दिशी। ध्यान दीजिएगा ये बात, क्योंकि यहाँ से ये हमेशा एक दिशी हो रहा है। कैसा हो रहा है? एक दिशा में ही जा रहा है। ध्यान देख रहे हैं ना, ये एक दिशा में ही जा रहा है, एक के बाद एक के बाद ये। जैसे आ, हमने आ, जैसे घा गाय है, भैंस हो या गधा गधई हो, उसने घास खाया, उसको क्या किया, भेड़ ने खाया, भेड़ को शेर ने खाया, तो उसको one by ten, one by ten या एक बटा दस परसेंट ऊर्जा मिल पाती है। ठीक है, तो यहाँ पे मैं उम्मीद करता हूँ आप लोग को समझ में आ गया। हाँ, पूरे देखिए जो पूरे प्राकृतिक तंत्र में ऊर्जा का जो सबसे बड़ा स्रोत है वो सूर्य है, और सूर्य के विकिरण के द्वारा ही पौधों द्वारा प्रकाश संश्लेषण किया जाता है। रासायनिक ऊर्जा को स्थितिकरण के लिए ही किया जाता है। यहाँ पर उच्च स्थलीय प्राकृतिक वन, घास के मैदान, गहरी झील आदि की जो पारिस्थितिकी तंत्र हैं इसके उदाहरण हैं। अगर देखा जाए कि ओडम ने पारिस्थितिकी तंत्र को चार भागों में बांटा था। ओडम ने पारिस्थितिकी तंत्र को चार प्रमुख भागों में बांटा था। पहला बांटा था स्वतंत्र प्राकृतिक सौर ऊर्जा वाला पारिस्थितिकी तंत्र, ठीक है। दूसरा बांटा था कि प्राकृतिक अनुपूरक ऊर्जा संपन्न सौर ऊर्जा वाला पारिस्थितिकी तंत्र, माने ऐसे परितंत्र जिसमें सौर ऊर्जा के अतिरिक्त अन्य प्राकृतिक ऊर्जा से स्रोत मिलती है, जैसे बहता हुआ जल हो, वायु हो, हवा हो, ज्वार भाटा हो, ये। फिर उन्होंने तीसरा कहा था कि मानव अनुपूर्ति ऊर्जा संपन्न सौर ऊर्जा वाला पारिस्थितिकी तंत्र। इसको मैं केवल एग्जाम्पल दे रहा हूँ, मैंने ऐसा कि जो सूर्य से ऊर्जा तो लेता है लेकिन वो मनुष्य के अतिरिक्त ऊर्जा की आपूर्ति करके कृषि पारिस्थितिकी तंत्र को अधिक वृद्धि, जैसे फल हो गया, सब्जी हो गया, पेड़ से दाल हो गया, ये तो प्रकृति से होते हैं और स्वयं अपने आप को ऊर्जा लेते हैं, लेकिन देते किसके लिए? हम आपको लिए, ताकि हम लोग अपने जीवन को सर्वाइव कर सके। ईंधन वाले पारिस्थितिकी तंत्र होते हैं। ईंधन वाले पारिस्थितिकी तंत्र क्या होते हैं? इसमें सौरविक ऊर्जा का जीवाश्म ईंधन में खनिज तेल, कोयला, गैस ऊर्जा में पूर्णतः प्रस्थापित होता है। ये ईंधन पारिस्थितिकी तंत्र में सबसे अधिक ऊर्जा द्वारा संचालित होते हैं। तो ये चार भाग था जो ओडम ने दिया था 1975 में। तो ये आप लोग को नहीं पढ़ना है यहाँ पे, या इस बात को हम लोग को नहीं जानना है, ठीक है, कि क्लासिफिकेशन ऑफ इकोसिस्टम क्या है। तो यहाँ तक उम्मीद करता हूँ कि आपको समझ में आ चुका होगा कि पोषक चक्र भी अगर आपने पढ़ा होगा तो आगे हम लोग देखेंगे कि पोषक चक्र क्या होता है, भू रासायनिक चक्र क्या होता है, जल चक्र क्या होता है, गैसीय चक्र, फास्फोरस चक्र, नाइट्रोजन चक्र, ऑक्सीजन चक्र, कार्बन डाइऑक्साइड चक्र, इन सभी को हम लोग क्या करेंगे, एक एक करके छोटे छोटे वीडियो में आराम आराम से पढ़ लेंगे, ताकि एक एक वीडियो में एक एक कॉन्सेप्ट आपका क्लियर होता चले। तो यहाँ तक उम्मीद करता हूँ मैं आपको सबको समझ में आ गया होगा कि पारिस्थितिकी तंत्र का पिरामिड क्या होता है, कैसे बनता है। और आप लोग से मेरा सवाल है आ, कि जो तालाब का जो पारिस्थितिकी तंत्र है, जीव भार का पिरामिड कैसा होगा, तालाब के जीव भार का पिरामिड कैसा होगा, इसका जवाब आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर दीजिएगा। और दूसरा है कि वृक्ष के पारिस्थितिकी तंत्र का पिरामिड कैसा बनेगा, वृक्ष के पारिस्थितिकी तंत्र का जो पिरामिड होगा वो कैसा होगा, इनका जवाब आप सभी जो भी लाइव देख रहे हैं वो कमेंट करके जरूर देंगे।
ठीक है, और आप लोग जुड़े रहिएगा, साथ में इसके नोट्स भी बनाते चलिएगा। ठीक है, अगर आपने नोट्स बना लिया हो तो मेरे व्यक्तिगत नंबर पर इसे नाम और अपना पता जिला लिखकर मुझे व्हाट्सएप कर सकते हैं nine five zero six seven zero one triple seven पर। ये निःशुल्क क्लास है, किसी भी अन्य क्लास की अगर आपको और जानकारी चाहिए तो उसके लिए एक अलग नंबर है, उस नंबर पर आप व्हाट्सएप कर सकते हैं। जैसे ये है six three zero six three double four three six seven. ठीक है, ये E-Learning With Durgesh के ऑफिस का नंबर है, इस पर आप अन्य जानकारी के लिए व्हाट्सएप या फ़ोन कर सकते हैं, लेकिन मेरी आपको निःशुल्क मिल रही है और ये मेरा नंबर है। ठीक है, क्योंकि मैं चाह रहा हूँ कि ये राष्ट्रहित में देश हित में शिक्षा आपकी बेहतर होती रहे और आप भी अपने नई नई ऊंचाइयों बुलंदियों को छूते रहें। तो उम्मीद करता हूँ आपको सब कुछ समझ में आ गया होगा। कोई सवाल हो तो कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करिएगा, लेकिन मैं मुझे नहीं लगता यहाँ से आपके मन में कोई भी प्रश्न आ रहा होगा। तो चलते हैं, बाय बाय, जय हिंद, जय भारत। जी हाँ, स्क्रीनशॉट क्लिक कर लीजिए।